हलो दोस्तों आप सब होंगो स्वागत है आज की इस वीडियो में तो आप सब ही कैसे हैं आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घरह में सुरक्षित होंगे और अपना ध्यान दे रहे होंगे तो कल से हमने जारखन जीके का टोपिक शुरू किया है और कल का जो टोपिक था वो जारखन की इतिहास से संबंदी था और आज हम लोग देखेंगे जारखन की इतिहास में ही साहित्यक स्रोथ के बारे में जारखन के बारे में जारखन का उलेग साहित्यक स्रोथ का अधर पे क्या क्या रहा है और हमें साहित्यक स्रोथ के माध्यम से जारखन की इतिहास के बारे में किन-किन बातों जान पाते हैं, जानकारी पाप आते हैं, उन सारी बातों को आज किसके वीडियो में MCQ के माध्यम से, अब आस्तुनिष्ट प्रश्चन के माध्यम से हम लोग जानने का प्रयास करेंगे तो चली शुरू करते हैं ज्यादा बहस ना करते हुए बाते ना करते हुए आपके सामने है पहला कोश्चन सहित्यक स्रोत में से पहला कोश्चन वायदिक सहित्य में छोटानागपूर छेत्र के लिए किस सब्द का परियोग किया गया है? वायदिक सहित्य में छोटानागपूर छेत्र के लिए किस सब्द का परियोग किया गया है? उप्सन है आपका किकट, उप्सन B खुकरा, उप्सन C पिंड, पुंड या इन में से कोई नहीं तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब होगा वायदिक सहित्य में छोटानागपूर छेत्र के लिए खुकरा सब्द का पुंड सब्द का परियोग किया गया है अगरा है महाभारत के खाले स्थान पर्व में छोटानागपूर छेत्र के लिए पुंडरिक सब्द का परियोग किया गया है यह बहुत ही basic question है, बहुत easy question है, जिसका question यह बहुत बार आ चुका है question तो इसका option देखिए, राजविजय, कर्णविजय, दिगविजय या इन में से कोई नहीं तो महाभारत के दिगविजय पर्व में छोटानागपूर छेत्र के लिए पुंडरिक सब्द का परियोग किया गया है चलिए, आगे है, महाभारत में जारकन छेत्र को क्या कहा गया है, महाभारत में अभी ही हमने question देखा, है ना तो महाभारत में जारकन छेत्र को क्या कहा गया है, option देखिए, पसू भूमी, पहाड भूमी, नदी भूमी यह जन जातिय भूमी तो इसका सही जवाब क्या होगा? आप्सन नमबर A पसू भूमी कहा गया है आपका महाभारत में जारकन छेत्रों को चलिए अगला है निम्न में से किस ने तारीक A फिरोच साही की रचना की? आप्सन है अबुल फजल आप्सन B है सम्स A शिराज अफिक आप्सन C मलिक मोहमद जायसी आप्सन D अब्दूल हमीद लहोरी जिसका सही जवाब है आप्सन नमबर B शम्स A सिराज अफिक जिसने तारीक A फिरोच शाही की रचना की थी चलिए आगे है निम्न में से किस ने आपकी जेगा निम्न में से किसकी रचनाओं में जारकन सब्द का उलेक एक पद में आया है किसकी रचनाओं में आप्सन है कभीरदास, सूरदास, रैदास या घुरुनानक तो इसका सही जवाबों का उप्सन नम्बर A कभीरदास की रचनाओं में जारकन सब्द का उलेक एक पद में आया है चलिए अगला है दा नियूरोलिथिक पैटन इन दा प्री हिस्ट्री ओफ इंडिया किसकी पुस्तक है इस पुस्तक के रचनाकार आपको बताना है लेक्खक का नाम क्या है दा नियूरोलिथिक पैटन इन दा प्री हिस्ट्री ओफ इंडिया के रचनाकार कौन है उप्सन है बोर मैन उप्सन बी है डी एन मजुमदार उप्सन ची एसी रोई या उप्सन नमबर डी जेम स्टाल्टन तो इसका सही जवाब होगा उप्सन नमबर ए बोर मैन की द्वारा इस पुस्तक की रचना की गई है चलिए अगला है निम्न में से किसकी पुस्तकों में चेरो, खरवार एवाम भुमिज, आदी जनजातियों के बारे में उनके जारखंड आगमन एवाम संस्कृति संबंदी जानकारी प्राप्त होती है आपको बताना है कि किसकी पुस्तक में मने एक पुस्तक है जिसपर हमारे जारखंड के चेरो, खरवार भूमी आदी जनजातियों के बारे में लिखा हुआ है और उन जनजातियों का जहारकन में किस तरह प्रवेश हुआ आगमन हुआ और उसके संस्कृति की जानकारी हमें प्राप्त होती है अप्सन देखे डाल्टन की रचना में अगला है दकूल ओप छोटनाकपूर के लेखक कौन है अप्सन है अमरनात दास, गायतरी मुर्मू, डाल्टन या बोर्मैन जिसका सही जवाब है ऑप्सन देखे डाल्टन की या रचना है दा कूल ओफ छोटनाकपूर अगला है यह भी रचना का नाम बताना है रचनाकार का पुस्तक का नाम है नोट्स ओन ए टूर इन मानभूम नोट्स ओन ए टूर इन मानभूम के रचनाकार कौन है एल्टिकेल, कुपाल राय, जेम स्टाल्टन या फादर कामील बूल के जिसका सही जाबों का आप्सन नमबर ए एल्टिकेल के रचना है नौट्स और एटूर इन मानभू चलिए आगे हैं एक प्राग यतिहासिक काल से भी हम लोग प्रशन देख लेते हैं कोश्यन है आपका हजारी बाग जीले में पूरा प्रशान कालिन अस्थल का उत्खनन काम कब कराया गया था आपको बताना है 1960 में, 1980 में, 1985 में या 1991 में जिसका सही जवाब हो गया 1991 में औहजारी बाग जीले में पूरा प्रशान कालिन अस्थल की उत्खनन काम कराया गया था किस पूरा प्रशान कालिन अस्थल से भूल भूलया की आकरिती अंतरिक्ष जहांज नच Soul आदी का चित्र पाया गया है कहां option देखिए सरयया रहम इसको दोहांगी जिसका सही जवाब को ऑप्सन नमबर सी इसको जो आपका हजारी बाग में है जिसके उत्खनन कामसब्ज की बाद जो हम देख रहे हैं इसको वहाँ पर एक गुफा है ठीक है निम्र में से कौन सा पुरापशान कालिन स्थल चैबासा में है आपको बताना है चैबासा जीला में कौन ऐसा पुरापशान स्थल है दरगाम बुढ़ाडी बालुगारा या जहरवार तो इसका सही जवाब हो का ऑप्सन नमबर ए दरगाम जो चैबासा में स्थित है और या एक पुरापशान कालिन स्थल है आगे है पत्थर की सिलेट नौपशान कालिन स्थल से मिले है आपको बताना है पत्थर की सिलेट किस नौपशान कालिन स्थल से मिले है उप्सन है चाकगर रहम बसिया और बुर्जू तो इसका सेजवाब का option number d बुर्जु में यह पत्थर के सिलेट मिले हैं चलिए आगे है दरगामा गाओं किस कालीन स्थल मानने जाता है माने कौन सा काल का माना गया है दरगामा गाओं option है पुरपसान मद्यपसान नोपसान तामरपसान तउसका सेजवाब अप्सजुआ काली नस्थल है जहांसे हमें लोहे की आरी प्राप्त भी है अप्सान है बसिया इसको बुर्जू बुर्हादी तो इसका सेज़ वाब होगा बसिया ठीक है वाँ तो ये था आज का वीडियो जिस पे हमने सहित्यक सुरोथ के बारे में जाना और प्राग एतिहासिक काल के बारे में जहारकन की जानकारी हम लोग प्राप्त कर पाए तो ये था आज का वीडियो तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक अपना ध्यान दिजिए सुरक्षित रहिए और खूस रहिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक जो लोग चैनल में नए हैं वे लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो का रिक नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच पाए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ बहुत बहुत धन्यवाद